Hello प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम कक्षा चार के विषय पर्यावरण अध्ययन का रिवीजन करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, सही विकल्प का चुनाव कीजिए। प्रश्न है, फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? तो बच्चों ऑप्शन है राजस्थान, पंजाब, उत्तराखंड, तमिलनाडु। तो बच्चों करेक्ट आंसर है option number third Uttarakhand. Next is Goa में बोली जाने वाली भाषा है कौन सी है? बंगाली, कन्नड़, कोंकणी, असमिया। तो बच्चों इसका आंसर है option number third Konkani. Next is पश्चिमी भारत में कबड्डी को किस नाम से जाना जाता है? तो बच्चों ऑप्शन है कबड्डी, हा डूडू, छू किटकिट, हू तुतु। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर फोर्थ who तुतु। नेक्स्ट is train से यात्रा करने के बाद ओमना कहाँ पहुंची? तो बच्चों ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, कोट्टायम, मुंबई, दिल्ली। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है option number second Kottayam. Next is Goa से केरल के रास्ते में कितने पुल हैं? तो बच्चों ऑप्शन है तीन हजार दो सौ, दो हजार चार सौ। तो बच्चों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड दो हजार। नेक्स्ट है दिए गए कथनों के आगे सही या गलत लिखिए। तो बच्चों फर्स्ट है ओमना की दादी का घर एक द्वीप पर स्थित था। तो बच्चों ये सही है। नेक्स्ट है रेल में सफ़र करने के लिए सिर्फ प्लेटफॉर्म टिकट ही लेना काफ़ी है। तो बच्चों ये गलत है। नेक्स्ट है ओमना के परिवार ने अपनी यात्रा मडगांव स्टेशन से शुरू की थी। तो बच्चों ये भी गलत है। नेक्स्ट है सुनील और एन कोझिकोड स्टेशन पर उतर गए थे। तो बच्चों हाँ ये सही है। रेलवे की समय सारणी रेलों के आने जाने का समय दिखाती है। तो बच्चों हाँ ये भी सही है। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बसों और ट्रकों में इस्तेमाल होने वाले ईंधन का नाम बताइए। तो बच्चों आंसर है डीजल। अप्पा ने बस और नाव में यात्रा करने के लिए क्या खरीदा? तो बच्चों टिकट खरीदा। नेक्स्ट is Shyamala ने रेखा को छुआ तो कितने खिलाड़ी आउट हुए? तो बच्चों आंसर है छह खिलाड़ी। उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला इत्र के लिए प्रसिद्ध है? तो बच्चों आंसर है कन्नौज जिला। नेक्स्ट है नदियों में पानी का स्रोत क्या है? तो बच्चों आंसर है बर्फ का पिघलना। अब है बच्चों चित्र को पहचानिए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नीचे दिखाए गए ढांचे का नाम बताइए। तो बच्चों ये क्या है? ये जो ढांचा है ये है पुल। नेक्स्ट है नीचे दिखाए गए परिवार के प्रकार का नाम बताइए। बच्चों ये कौन सा परिवार है? इसमें दादा दादी, माता पिता, चाचा चाची सभी हैं। तो बच्चों ये है संयुक्त परिवार। नेक्स्ट है नीचे दिखाए गए डिजाइन का नाम बताइए। तो बच्चों ये कैसी चित्रकारी है? ये है मधुबनी चित्रकारी। नेक्स्ट है पानी हमारे लिए उपयोगी है, इस कथन की पुष्टि कीजिए। तो बच्चों आंसर है पानी हमारे जीवन के लिए महत्वपूर्ण है। पानी का उपयोग खाने, पकाने, पीने, कपड़े धोने, नहाने और बर्तन धोने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है गांव में गाय के गोबर को मिट्टी में मिलाकर दीवारों पर लेप के रूप में प्रयोग किया जाता है, कारण बताइए। तो बच्चों आंसर है गांव में कीड़ों को घर से दूर रखने के लिए गाय के गोबर को मिट्टी में मिलाकर लेप की परत के रूप में प्रयोग किया जाता है।
बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.